हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप सभी के साथ शेयर कर रही हूँ गर्मियों की स्पेशल रेसिपी, जिसको देखने के बाद आप इसे बनाए बिना रुक नहीं पाएंगे और इसको बार-बार खाने का आपका मन करेगा। इसके लिए सबसे पहले मैं यहाँ पे एक लीटर दूध एक पैन में गैस के ऊपर रख देती हूँ। आप चाहे कढ़ाई का भी यूज़ कर सकते हैं। इसको एक बार चला देती हूँ और इसमें अब मैं उबाल आने देती हूँ। जैसे ही हमारे दूध में उबाल आ जाए, गैस को थोड़ा मीडियम सिम करती हूँ और दूध को मैं चलाती रहती हूँ। दूध को मुझे थोड़ा गाढ़ा करना होता है। फ्रेंड्स, जब तक हमारा ये दूध गाढ़ा हो रहा है, इस बीच हमने क्या किया है कि कुछ केसर पत्ती लेकर दूध में भिगो दी थी ताकि इसका कलर बहुत अच्छे से निकल कर आ जाए, और उस केसर पत्ती के दूध को इस दूध में डाल देती हूँ जो हमारा बॉईल हो रहा है। गैस को मीडियम रखती हूँ और इसको खदकने देती हूँ, बॉईल होने देती हूँ। हमें गाढ़ा करना होता है दूध को। देखिए हमारा दूध काफ़ी गाढ़ा हो गया है। हमने लगभग सेवेंटी परसेंट इस दूध को पका लिया है। अब इसमें हम क्या करते हैं, डालते हैं शक्कर। स्वाद के अनुसार शक्कर डालिए, लगभग चार पाँच स्पून शक्कर मैंने डाल दी है। साथ ही साथ मैंने बारीक कट किए हुए पिस्ता और बारीक कट किए हुए बादाम इसमें डाल दिए हैं। ड्राई फ्रूट्स आपकी अपनी पसंद होती है, आप किस हिसाब से कितने डालना चाहते हैं। ये रेसिपी एक बार आप घर पे ज़रूर ट्राई कीजिएगा, गारंटी है कि आप इसे बनाए बिना दोबारा रह नहीं पाएंगे। इसके बाद इसमें मैं डाल देती हूँ स्वाद के लिए इलायची पाउडर, इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। इसको चलाती हूँ और इसे थोड़ा सा और पका लेती हूँ, सब मिक्स कर लेती हूँ। अब देखिए हमारा ये दूध काफ़ी गाढ़ा हो गया है, अभी ठंडा होगा तो और ज़्यादा गाढ़ा हो जाएगा, बिल्कुल बनकर तैयार हो चुका है। तो गैस को बंद कर देती हूँ और इसे अभी नॉर्मल टेम्परेचर पे आने देती हूँ। जैसे ही हमारा ये जो दूध है वो बिल्कुल नॉर्मल टेम्परेचर पे आ जाए तो इसको एक बाउल में करके मुझे इसे फ्रिज में ठंडा करने के लिए रखना होता है। अगर आपको और ज़्यादा जल्दी है तो आप फ्रीजर में भी रख सकते हैं। यहाँ पे अब मैं एक बाउल में मैंगो पल्प लेती हूँ। ये मैंने लगभग एक डेढ़ मैंगो का पल्प निकाल लिया है, वो मैंने ले लिया है। इसमें मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा बेसन, तो लगभग दो से तीन स्पून बेसन मैं इसमें डाल देती हूँ। साथ ही साथ दो स्पून सूजी डालती हूँ, इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है, क्रिस्पीनेस भी आती है। साथ ही साथ मैं डालती हूँ इलायची पाउडर, और ये मैंने एक स्पून शक्कर डाली है। शक्कर बस एक स्पून डालते हैं क्योंकि मैंगो भी हमारे ऑलरेडी मीठे होते हैं। इन सबको हम मिक्स कर लेते हैं। इसके बाद इसमें अब मैं डाल रही हूँ एक स्पून क्रीम या मलाई, आप कुछ भी ले सकते हैं। यहाँ मैंने फ्रेश दूध की फ्रेश मलाई ली है, वो मैंने इसमें डाल दी है। इसको मिक्स करते हैं। अगर आपको मिक्सचर ये बिल्कुल नॉर्मल लगता है, हमारी जैसे हम पकौड़ी बनाते हैं बेसन की उस टाइप का, तो आप इसे डायरेक्ट बनाने रख सकते हैं। जैसे मुझे थोड़ा थिक लग रहा है, मैंगो पल्प मेरा थिक था, तो इसमें मैंने डाल देती हूँ एक से दो स्पून मिल्क यानी कि दूध। ज़्यादा नहीं, बस हमें नॉर्मल डालना होता है, नॉर्मल मिक्सचर बनाना होता है, बैटर बनाना होता है जिससे हम पकौड़ी बना सकें। इसे खूब अच्छे से मिक्स कर लिए ताकि इसमें बिल्कुल भी लम्स ना रहें।
तो अब हमारे पकौड़ी बनने के लिए बिल्कुल तैयार है, आप देख सकते हैं। तो हम छोटी छोटी इसकी पकौड़ी बनाएंगे। एक कढ़ाई में हमने घी को पहले से ही गर्म कर लिया था, घी में हम इन पकौड़ियों को बनाते हैं। इन पकौड़ियों को मैंने घी में बनाया है। कोशिश करें कि आप भी घी में बनाएं। अगर आप बिल्कुल ही घी में यूज़ नहीं करना चाहते तभी आप ऑयल में बना सकते हैं। छोटी छोटी पकौड़ी बना ली है हमने। यहाँ पे अब इनको डीप फ्राई करेंगे। मीडियम गैस पे ही डीप फ्राई करते हैं, नहीं तो ज़्यादा तेज़ गैस होगी तो बहुत जल्दी ये सिक जाएंगी। बिल्कुल टाइम नहीं लगता है, बहुत जल्दी ये बनकर तैयार हो जाती है। देखिए हमारी ये गोल्डन ब्राउन कलर होने तक हमें इन्हें सेकना होता है। पलट पलट के गैस को बीच में आप सिम भी कर दीजिएगा। और हमारी बिल्कुल ये पकौड़ी सिक चुकी है, एकदम सॉफ्ट बन के तैयार होती है। ऊपर से हल्की क्रिस्पीनेस रहती है, अंदर से एकदम सॉफ्टनेस। बहुत ही टेस्टी पकौड़ी ये हमारी तैयार हो चुकी है मैंगो पल्प से। सारी इन प्लेट में निकाल लेंगे और बाकी बची जो है वो भी हम इसी तरीके से इसको बना कर तैयार कर लेंगे, डीप फ्राई करते हुए फिर प्लेट में निकाल लेंगे। फ्रेंड्स, अगर अभी तक आपने इस रेसिपी को लाइक नहीं किया तो झटपट लाइक बटन प्रेस कर दीजिए। देखिए एकदम सॉफ्ट सॉफ्ट पकौड़ी तैयार है गर्मा गर्म। इतनी देर में हमारा ये जो दूध है वो भी बिल्कुल ठंडा हो चुका है और देखिए कितना थिक और हो चुका है। अब ये पकौड़ी जो है इसमें हम डाल देंगे। सारी पकौड़ी या जितनी आपको लग रहा है कि थोड़ी ज़्यादा है तो एक आध बचा सकते हैं आप, क्योंकि ये पकौड़ी रूखी खाने में भी बहुत टेस्टी लगती हैं। इसको अच्छे से हम मिक्स कर देंगे और ये जो मैंगो के पीसेस, छोटे-छोटे पीसेस हमने कट करके रखे हैं आम के, वो हम डाल के इसे मिक्स कर लेंगे। और मेरी ये देखिए स्पेशल रेसिपी जो है बिल्कुल तैयार हो गई है। इसे मैंने फ्रिज में और थोड़ा ठंडा करने के लिए रख दिया था। आप चाहे फ्रीजर में जल्दी से ठंडा कर सकते हैं। ये बिल्कुल तैयार है और देखिए क्या रबड़ीदार जो रेसिपी है मेरी बनके तैयार हुई है, बहुत ही सॉफ्ट पकौड़ी के साथ बहुत ही टेस्टी रेसिपी है। तो इसे आप झटपट अपने घर पे बनाइए और अपने गेस्ट को और फैमिली मेम्बर्स को सर्व कीजिए। तो कैसी थी मेरी रेसिपी, उम्मीद है पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक कीजिएगा, अगर अभी तक आपने शेयर नहीं किया तो शेयर कीजिएगा। मैं आप सभी से अपनी नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ मिलूंगी। तब तक आप इसको एंजॉय करें। Bye bye.